हेलो फ्रेंड्स, क्या आप प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं और फिर भी आपको प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है? तो क्या आपको ये कन्फ्यूज़न है कि किस दिन सेक्स किया जाए या किस दिन संबंध बनाया जाए जिससे कि आपको 100 परसेंट प्रेगनेंसी हो जाए? तो मैं Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको इसी सब्जेक्ट पे बात करने जा रही हूँ कि आखिर किस दिन संबंध बनाने से प्रेगनेंसी जल्दी हो सकती है। सबसे इम्पॉर्टेंट है प्रेगनेंसी होने के लिए हमें क्या चाहिए। प्रेगनेंसी होने के लिए चाहिए कि अंडा बन के फूटना चाहिए और इंटरकोर्स उसके आसपास के समय पर होना चाहिए। अब जनरली जो अंडा बनकर फूटता है वो महीने के चौदहवें दिन के आसपास फूटता है। अब आपको वो दिन का कैलकुलेशन आपको निकालना पड़ेगा कि आपका अंडा किस दिन फूट के बाहर आता है, क्योंकि जिस दिन अंडा फूटेगा और उसके आसपास यानी कि within twenty four to forty eight hours के अंदर आप रिलेशन बनाते हैं, संबंध बनाते हैं, तो प्रेगनेंसी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसको कैलकुलेट करने के लिए जैसे जो fertile days की कैलकुलेशन होती है उसी तरीके की कैलकुलेशन होती है कि कौन से दिन ऐसे हैं कि जब आपको प्रेगनेंसी हो सकती है। तो fertile days के लिए तो मोटे तौर पर ये कहा जाता है कि जो महीने के बीच के दस दिन हैं, यानी कि जब महीना अगर एक तारीख को शुरू हुआ है तो दस तारीख से लेकर बीस तारीख तक महीने के बीच के दस दिन बहुत इंपॉर्टेंट डेज होते हैं, उन्हीं में किसी दिन अंडा बन के फूटता है और प्रेगनेंसी होती है। लेकिन अगर अपने को प्रिसाइसली निकालना है कि अंडा किस दिन फूटता है तो उसके दो तरीके हो सकते हैं कि या तो अपना आप मेंस्ट्रुअल साइकिल का जो डेट है वो चार्ट आउट करके रखें कि आपको डेट टू डेट पता हो कि आज इस महीने में यानी कि मार्च के महीने में अगर दो तारीख को पीरियड आया था तो अप्रैल में आपका चार तारीख को आया है या पाँच तारीख को आया है या एक तारीख को आया है। ऐसे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल पाँच से छः महीने का एटलीस्ट आपके पास डिटेल होना चाहिए। फिर उसमें जो सबसे शॉर्टेस्ट साइकिल है, जो सबसे छोटा साइकिल है, उसमें आप ये कैलकुलेट करिए कि पंद्रह चौदह दिन आपके कब होते हैं पीछे से, यानी कि जब आपका महीना आने वाला है या महीना आया एक तारीख को तो पीछे से सोलह तारीख को आपके चौदह दिन होंगे। तो इस तरीके से आपको कैलकुलेशन रखनी पड़ेगी। तो पीछे से जब चौदह दिन अपन कैलकुलेट करते हैं तो वो दिन होता है ओव्यूलेशन होने का, यानी कि अंडा फूटने का। दूसरा अंडा फूटने के तरीके का पता लगाने का तरीका है एल एच किट्स। जैसे कि प्रेगनेंसी किट्स आते हैं वैसे ही एल एच किट्स भी आते हैं। एल एच किट में जब भी ओव्यूलेशन होने वाला होता है तो हमारे शरीर के अंदर एल एच हार्मोन होता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, उसका लेवल बहुत आगे ऊपर बढ़ जाता है और जैसे उसका लेवल बढ़ता है तो यूरिन के अंदर आने लगता है और टेस्ट के अंदर पॉजिटिव आने लगता है। और जैसे ही एल एच सर्ज होता है उसके within twenty four to forty eight hours के अंदर अंडा फूटता है। तो जैसे आपको ये पता चल जाए कि आपका एल एच किट के अंदर टेस्ट पॉजिटिव आ रहा है, यानी जैसे प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं वैसे ही ये टेस्ट होता है, उसमें भी दो लाइनें आती है। तो जैसे ही आपको उसमें दो लाइनें दिखती हैं तो यानी कि आपका टेस्ट पॉजिटिव है। तो अगले दो दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रेगनेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यदि अगले दो दिन में आप संबंध बनाते हैं तो डेफिनेटली आपको प्रेगनेंसी होने की काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं हो जाती है।
तीसरा जो सबसे शॉर्ट शॉर्ट इलाज है, यानी कि जो कन्फर्मेटरी टेस्ट है कि ओव्यूलेशन का जिससे पता लगता है, वो है सोनोग्राफी, जिसको कि बोलते हैं ओव्यूलेशन स्टडी। यानी कि आपके नौवें दिन से नौवें दिन, ग्यारहवें दिन, तेरहवें दिन और पंद्रहवें दिन इस तरीके से सोनोग्राफी की जाती है और अंडे को ट्रैक किया जाता है कि वो कितना बढ़ रहा है। और जब उसका साइज़ 18 से 20 एम mm पे पहुंच जाता है तब अंडा फूटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जब 18 एम mm का साइज़ हो जाता है तो उसमें अंडा फूटने का इंजेक्शन लगा दिया जाता है और उसके जब इंजेक्शन लगता है उसके 36 घंटे के अंदर अंडा फूट जाता है नॉर्मली। अब जब हम 36 घंटे के बाद दोबारा सोनोग्राफी करके देखते हैं तो ये कंफर्म हो जाता है कि अंडा फूटा या नहीं फूटा। बाई चांस अगर अंडा नहीं फूटता है तो दोबारा इंजेक्शन दिया जाता है और फिर उसके 36 घंटे के बाद फिर से मॉनिटर किया जाता है, यानी कि फिर से सोनोग्राफी की जाती है। तो इससे हमें ये पता चल गया कि अंडा फूटा किस दिन है, यानी कि आज हमने अगर इंजेक्शन दिया है आज सुबह 10 बजे, तो यानी कि कल रात के 10 बजे तक अंडा जनरली फूट जाता है। तो आपको आज रात को भी सम्बन्ध बनाना है, कल रात को भी सम्बन्ध बनाना है। तो ये दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और कल की जो सोनोग्राफी होगी अगर उसमें ये कंफर्म कर दिया जाता है कि आपका अंडा फूट चुका है तो डेफिनेटली अगले एक आध दिन और इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इन तीन तरीकों से आप ये कंफर्म कर सकते हैं कि आपका अंडा किस दिन फूटने वाला और जिस दिन अंडा फूटने वाला होगा उस दिन अगर आप रिलेशन बनाते हैं तो डेफिनेटली आपको प्रेगनेंसी के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। यही वो दिन है जब आपको प्रेगनेंसी हो सकती है, क्योंकि इसके अलावा यानी कि आप पहले और बाद में कितनी बार भी आप हस्बैंड से मिल लें आपको प्रेगनेंसी नहीं होगी, क्योंकि ये प्रिसाइज डेज़ हैं जब अंडा बनता है, फूटता है, और जब अंडा फूटेगा तभी प्रेगनेंसी होगी। क्योंकि बहुत सी ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें अंडा बनता तो है लेकिन फूटता नहीं है, जैसे कि पीसीओडी, और अंडा नहीं फूटने के कारण प्रेगनेंसी नहीं होती है। इसके अलावा थायराइड हो सकती है या और भी कई प्रॉब्लम्स होती हैं, हार्मोनल डिजीजेस, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। तो ये श्योर हो जाए कि आपको अंडा फूट रहा है और उसी दिन आप इंटरकोर्स करते हैं तो आपकी प्रेगनेंसी हंड्रेड परसेंट हो सकती है। तो मैं समझती हूँ कि आज आपको ये समझ में आ गया कि आपको हस्बैंड को किस दिन बुलाना है। अगर कई बार ये भी प्रॉब्लम आती है कि आपके हस्बैंड बाहर रहते हैं और आपको ये डेट डिसाइड करनी होती है कि आपको कब हस्बैंड से मिलना चाहिए, आपके हस्बैंड कब आपको विजिट करें। तो यदि आप अपनी दो या तीन तरीकों से मॉनिटर करते हैं, यानी कि आप अपने पीरियड्स के डेट आप लिख के रखते हैं, दूसरा आप एल एच टेस्ट किट से आप कर सकते हैं और तीसरा आप सोनोग्राफी से, इन तीनों तरीकों से आप ये पता लगा लेंगे कि आपकी डेट कौन सी जब ओव्यूलेशन होगा और उसी दिन आप हस्बैंड से मिलने का प्लान बना सकती हैं। तो डेफिनेटली आपको प्रेगनेंसी होने में कोई तकलीफ़ नहीं आएगी। यदि फिर भी आपको कोई सवाल है इसके रिलेटेड तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।